आज मैं बनाने जा रहे हूँ सिर्फ तीन चीजों से बनने वाली केक इसके रहे हमें जरूरत है मिल्क एक लाची अब ये मुझे दूद्ध मैं इस ग्लास में 2 ग्लास दूद्ध ले रहे हूँ कि मैं इसे बोईल करने चड़ा दिया है दूद्ध लिए है उसे हमें देड ग्लास करना है मैं सी में इलाची डाल रहे हूँ इलाची का फ्लेवर अच्छा आता है इसलिए में 45 Jाल दिये अब इसे पक्ने छोड़ देते हैं कि जैँ थोड़ा गारा हो जाएगा अधि somid का काम शुरू ने तक मैं अंडे को फेट देती हूं अच्छी तरह से देखिए अंडे को मैंने फेट दिया अच्छी तरह से अभी दूद्ध बलने लग जया है बलना शुरू हो गया है अगर मैं स्वात कैनुसा शुगर डाल रहेंगे आप कम ज्यादा कर सकते हैं अचली हमारा दूद्ध उबल चुका है अग मैं फ्लेम आफ कर रही हूं अब इसे हमें ठंडा करना चाहिए अचली हमारा दूद्ध ठंडा हो चुका है अब मैं इसे चान कर अंडे में मिला रहे हैं हमें चानना चाहिए ज़रूर अब हमें पत्तन में मैंने गी लगा के रखा हुआ है अब इसमें फीच से दुबारा चानना चाहिए अब मैं पत्तना चाहिए बड़ानों मैंटी मैं आपक परोबबaty impact इसके लिए मैंने गरम पानी चड़ा दिया है इसको मैंने एक डखन से डख दिया अब हमें इसे कम से कम 30 से 40 मिनेट तक स्टीउ देना चाहिए देखें यह हमारा यह पक चुका है चले फ्लेम और कर देते हैं देखें यह हमारा कितना टेस्टी और स्पंजी बना हुआ है बिलकुल सॉफ्ट है आप भी बना कर देखना आप भी धुकल सुट इस स्टाइब वह बड़ियो अरे लिए झाल झाल